बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है ये during the month of Ramadan, वो है taraweeh. Taraweeh का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में दो नंबर आ जाते हैं, एक है 8, एक है 20। तो ये 8 Rakaath 20 Rakaath कितना पढ़ना है, ये हर साल हर मस्जिद में, हर सेंटर्स में, हर घरों में इसके डिस्कशंस होते रहते हैं। मेरा सवाल यहाँ पर आपको ये नहीं है कि हमें 8 Rakaath पढ़ना है या 20 Rakaath पढ़ना है, वो एक अलग सब्जेक्ट है। एक मेन कंसर्न जैसा मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये जो झगड़े हो रहे हैं इस टॉपिक पर, 8 Rakaath पढ़ना 20 Rakaath पढ़ना, ये एक माहौल को ख़राब करने वाली चीज़ है।
ये जो झगड़े 8 और 20 को हो रहे हैं, ये होना इसलिए चाहिए था जब कोई घर का आदमी 5 वक्त में से कोई एक नमाज छोड़ देता, उससे झगड़ा होना चाहिए था कि तुम मुसलमान होते हुए इतना बड़ा गुनाह क्यों कर रहा है। किसी शादी में जाते हैं, दुल्हा दुल्हन नमाज नहीं पढ़ते, पूरे मेहमान नमाज नहीं पढ़ते, झगड़ा वहाँ होना चाहिए था, तुम अल्लाह के बंदे शादी के लिए फ़र्द नमाज को छोड़ रहे हो, इसी हाल में अगर मौत हो गई तो अल्लाह के पास क्या जवाब दोगे। झगड़ा इस वजह से होना चाहिए था।
मस्जिदों में हो, घरों में हो, फैमिली डिस्कशंस हो, अलग अलग आइडियोलॉजीज़ वाले वायलेंट अंदाज में इसके बारे में डिस्कशन करते हैं, जबकि ये खास करके ramzan के महीने में ये सब देखना अच्छा भी नहीं लगता और लोगों को इसके बारे में समझ भी नहीं आता। इसको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, क्या अंदाज होना चाहिए हमारा ऐसे डिस्कशंस?
जी nitaz भाई, आपने एक अहम सवाल किया है कि ramzan के महीने में जो मुस्लिम कम्युनिटी में 8 Rakaath या 20 Rakaath को लेकर इबादत करना ये अलग चीज़ है, लेकिन इसको लेकर झगड़ा करना ये और चीज़ है। इस मौके पर मैं वही बात कहूँगा, बेसिक रूल इल्म की कमी की वजह से। दो कॉन्सेप्ट है जो मुसलमानों को सीखना चाहिए, झगड़ा रुक जाएगा ख़ुद ब खुद। पहली चीज़ है, ऐसी इबादतें अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर फ़र्द की हैं जो फ़र्द आइन है। फ़र्द आइन यानी ऑब्लिगेशन हर मुसलमान पर लाजिम, किसी सिचुएशन में माफ़ नहीं है। जैसे 5 वक्त की नमाज, ठीक है, ये फ़र्द आइन है, मर्द के लिए भी, औरत के लिए भी, औरतों के लिए हैज़ के दिनों में माफ़ी है, कंपलसरी है, इसकी ख़ज़ा भी औरतों को करनी नहीं है।
कंपलसरी है,
फ़र्द आइन है, लाजिम, छोड़ेगा बालिग आदमी गुनाह लिखा जाएगा। हत्ता कि हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुशरिकीन, कुफ़ार और मुसलमान के दरमियान, मोमिन के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ सिर्फ सलाह है। जिसने सलाह का इनकार किया उसने कुफ्र किया। जानबूझकर सलाह छोड़ना, नमाज छोड़ना या सुस्ती काहली से नमाज छोड़ना कुफ्र वाला अमल है। इसे ही नहीं कहा जा रहा कि तुम काफिर हो गए, मतलब ये कि तुम मुसलमान होते हुए कुफ्र वाला अमल क्यों कर रहे हो, अपनी इसलाह करो, ये बात मुराद है वहाँ पर एक पहलू से। इसके अलावा और भी एक्सप्लेनेशन स्कॉलर देते हैं इसका। यहाँ फ़र्द आइन जो इबादत है, फ़र्द नमाज है, ये जो झगड़े 8 और 20 को हो रहे हैं, ये होना इसलिए चाहिए था जब कोई घर का आदमी 5 वक्त में से कोई एक नमाज छोड़ देता, उससे झगड़ा होना चाहिए था कि तुम मुसलमान होते हुए इतना बड़ा गुनाह क्यों कर रहा है। किसी शादी में जाते हैं, दुल्हा दुल्हन नमाज नहीं पढ़ते, पूरे मेहमान नमाज नहीं पढ़ते, झगड़ा वहाँ होना चाहिए था, तुम अल्लाह के बंदे शादी के लिए फ़र्द नमाज को छोड़ रहे हो, इसी हाल में अगर मौत हो गई तो अल्लाह के पास क्या जवाब दोगे। झगड़ा इस वजह से होना चाहिए था। दूसरे आमाल ऐसे हैं नफिल, नॉन ऑब्लिगेटरी। इसके लिए अगर कोई आदमी कुछ अमाल ऐसे अगर करता है तो वो सवाब मिलेगा, अजर मिलेगा। नहीं करता है गुनाह नहीं है, लेकिन नफ़रत करता है तो वो बहुत बड़ा गुनाह है।
गुनाह नहीं है, हम्म।
जैसे taraweeh की नमाज है, ये ऑब्लिगेटरी नहीं है, ये नफिल सलाह है। अब वॉलंटरीली प्रेयर्स जो आप पढ़ते हैं, नफिल सलाह होता है, ये आप पढ़ने से आपको अजर मिलेगा। अगर आप नहीं पढ़ना चाहते, आपके इख्तियार की बात है, आप अजर हासिल करना नहीं चाहते, लेकिन आपको गुनाह नहीं है। लेकिन आप अगर इससे नफरत करते हैं, ये क्या पढ़ना है, तो ये कुफ्र वाली बात है। चौथी चीज़, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा, ramzan जो अल्लाह की तरफ से एक बहुत बड़ा इनाम है मुसलमानों के लिए, अपने आमाल में अच्छे आमाल करके अजर व सवाब हासिल करने के लिए, जो कोई हालत ईमान में इखलास के साथ रात का क़याम करे, यानी ईशा की नमाज के बाद कुछ नमाज़ें पढ़े, तो इसके गुनाहों की मग़फ़िरत हो जाएगी, अल्लाह इसे जहन्नम के अज़ाब से बचा लेगा। ये एक ख़ास हुक्म है, तालीम है ramadan में taraweeh पढ़ने के लिए नफिल सलाह। लेकिन इसके बावजूद ये फ़र्द नहीं हो गई, ये तालीम के बावजूद पांच वक्त की नमाज़ें जैसे ramadan में फ़र्द हैं, साल भर भी वैसे ही फ़र्द हैं। ठीक इसी तरह जैस तरह साल भर पांच वक्त की नमाज़ें फ़र्द हैं, ramzan में फ़र्द हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल जो 20 Rakaath पढ़ना हो या 8 Rakaath पढ़ना हो वो अलग बात है, लेकिन नफिल सलाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा की नमाज के बाद जो ramadan में पढ़ते थे वो साल भर पढ़ा करते थे, ramzan के लिए स्पेसिफिक नहीं था।
जी जी।
लेकिन चूंकि आम लोग ramadan के अलावा 11 महीनों में वो taraweeh की नमाज नहीं पढ़ते, जिसे एक्चुअली तहज्जुद सलाह कहा जाता है, उन्हें नसीहत की गई कि ramadan में ज़्यादा फ़ायदा उठा लो, मेहनत कर लो अल्लाह की इबादतें कर कर।
जी जी।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 17 Rakaath नमाज पढ़ते थे। कितनी?
17।
17 रकातें नमाज पढ़ते थे। वो कैसे होती हैं? ईशा की नमाज के बाद जो भी नमाज पढ़ी जाएगी नफिल, उसे तहज्जुद सलाह ही कहा जाएगा। लेकिन इसका जो अफजल वक्त है, सबसे ज़्यादा अजर मिलने वाला और पीक लेवल पे जो वक्त है, वो रात का तीसरा हिस्सा, यानी फजर की नमाज से डेढ़ या 2 घंटे पहले वाला हिस्सा। ramadan और ramzan के अलावा 17 रकातें पढ़ते थे। कैसे?
हम्म।
2 Rakaath पढ़ते सलाम फिरते, 2 Rakaath पढ़ते सलाम फिरते, 2 Rakaath पढ़ते सलाम पढ़ते, 2 Rakaath पढ़ते सलाम पढ़ते, 8 Rakaath हो जाते। कितने होते?
आठ।
ये नफिल हो गई।
जी।
उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठते, तकबीर कहते और 2 तशहुद के साथ, जैसे मगरिब की दूसरी रकात में आप एक तशहुद करते हैं और मगरिब की तीसरी रकात में आप तशहुद करते हैं, वैसे ही 2 तशहुद के साथ ये 8 Rakaath तकमील करने के बाद 9 Rakaath वित्र की नमाज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे, जो आम तौर पे हमारे पास सिर्फ 3 Rakaath पढ़ी जाती है।
8 Rakaath ये और 9 Rakaath वित्र की नमाज, जिसमें 8 Rakaath बैक टू बैक बगैर सलाम फेरे के पढ़े जाते हैं। 8वीं Rakaath में तशहुद पढ़ा जाता है, फिर सलाम फेरे बगैर उठा जाता है। 9वीं Rakaath पढ़ी जाती है, फिर 9वीं Rakaath में तशहुद पढ़ा जाता है, फिर सलाम पढ़ा जाता है। 8 Rakaath नफिल, 9 Rakaath वित्र। वित्र कहते हैं 1 3 5 7 9 को।
जी जी, ऑड नंबर्स।
9 ये हो गए, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नफिल सलाह पढ़ी तहज्जुद में, ये दोनों तहज्जुद के हिस्सा है, लेकिन ये वित्र हो गई। 8 और 9 कितने हो गए? 17 Rakaath अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पढ़ना सुन्नत। कभी 17 के बजाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वित्र में 9 के बजाय 7 पढ़ने की भी इजाज़त दिए तो 15 Rakaath हो गए। कभी 5 पढ़ने की भी इजाज़त दिए तो 13 Rakaath हो गए। कभी 3 पढ़ने की भी इजाज़त दिए तो फिर 11 Rakaath हो गए। और कभी 1 पढ़ने की भी इजाज़त दिए तो फिर 9 Rakaath हो गए।
जी।
तो taraweeh इशा सलाह के बाद दो दो Rakaath पढ़ते हुए 8 पढ़ेंगे, या तो आप एक वित्र पढ़िए या 3 पढ़िए या 5 पढ़िए या 7 पढ़िए या 9 पढ़िए, आपके इख्तियार की बात है। Taraweeh मस्जिद में जमात के साथ पढ़िए, sehri को 1 घंटा पहले उठकर आप 9 Rakaath वित्र की नमाज पढ़िए तो रात भर आप 17 Rakaath नमाज पढ़ने वाले हो गए और सुन्नत पर कायम हो गया, मसला ही खत्म हो गया ना। दूसरी बात यह है यहाँ पर, अब रही 20 बात, 20 Rakaath कहाँ से आ गई? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में सहाबा इकराम को जो सलाह पढ़ाई taraweeh की वो 8 Rakaath ही है। लोग हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से लाते हैं कि आपने 20 Rakaath पढ़ी, अगर पढ़ी भी होगी मिसाल के तौर पे, उसके ऊपर सारा स्टडी करना पड़ेगा, अगर पढ़ी भी होगी तब भी वो दीन का हिस्सा नहीं बन जाता ना हज़रत उमर का अमल।
जी।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में हज़रत उमर हज़रत अबू बकर ने क्या पढ़ा? 8 Rakaath पढ़ी। और अगर 20 Rakaath पढ़े भी हैं तो वॉलंटरीली सलाह है। अब लोग दलील देंगे मक्का में पढ़ा जाता है, मदीना में पढ़ा जाता है, तो मक्का और मदीना में लॉकडाउन में 10 Rakaath पढ़े गए जब लोग कोई नहीं थे, तो आप लॉकडाउन में 8 Rakaath पढ़ लिए, 10 Rakaath पढ़ लिए, नहीं पढ़े ना।
जी।
दूसरी बात यह है मक्का और मदीना हमारे लिए इस्लाम नहीं है, हमारे लिए इस्लाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी है। अगर हज़रत उमर ने पढ़ा है ये साबित भी है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ पढ़ा है, साबित भी है, उलमा ने उन दलाइल को सही भी कहा है, तब भी आपके लिए 20 Rakaath पढ़ना लाजिम में हो जाता क्योंकि हज़रत उमर ने पढ़ा। वॉलंटरीली प्रेयर से बाज़ उलमा ने कहा आपकी इख्तियार की बात है, कितने भी पढ़ो आप, 20 से ज़्यादा पढ़ो, लेकिन सुन्नत क्या है? 8 plus 9, 8 plus 1, 8 plus 3, 8 plus 5, 8 plus 7, 8 plus 9।
जी जी।
सुन्नत की भी मोहब्बत होनी चाहिए आमाल के लिए। हज़रत उमर ने अगर पढ़ा भी हो, अगर उलमा सही भी कहते हों उसे, अहलुस्सुन्ना उलमा में से, सल्फ़ सालिहीन अहलु हदीस उलमा में से, तब भी वो नफिल सलाह ही है, जिसके नहीं पढ़ने पर कोई गुनाह नहीं है, जिसके पढ़ने पर अजर है, नफ़रत करने पर उससे जो सो कुफ्र वाली बात है। अब यहाँ ये बात कह दूँ, कोई taraweeh पढ़ता नहीं।
इस वजह से नहीं पढ़ रहा क्यों से उसे नफ़रत है taraweeh से।
हम्म।
कौन पढ़ेगा भाई, जान दे छोड़, कौन सी सुन्नत कौन सी नमाज। ऐसे अगर कोई है मुसलमान, अल्लाह इस ऐसे शर से बचाए।
आमीन।
एक आदमी है जो 20 Rakaath से नफ़रत कर रहा है, एक आदमी है जो 8 Rakaath से नफ़रत कर रहा है। कौन सी नफ़रत इसके लिए गुनहगार साबित होगी? सुन्नत की नफ़रत ना। और कोई कह रहा है नहीं मैं 20 नहीं पढ़ता भाई इसलिए क्योंकि 8 ही की सुन्नत मुझे दिख रही, ये तो मोहब्बत हो गई ना सुन्नत से।
सही सही।
तो इन बातों को समझना चाहिए, किसी किस्म के झगड़े की ज़रूरत नहीं है। अगर झगड़ा वाक़तन करना है तो आप फिर 5 वक्त की फ़र्द नमाज़ों में साल भर करिए, ये आपके लिए अजर की बायस हो जाएगी। झगड़े से मुराद मार पीट खून खराबा नहीं, नसीहत करो। 10 साल का बच्चा अगर नमाज नहीं पढ़ता तो तब कहा गया उसे नसीहत के लिए हल्की सी मार मारो।
हम्म।
मार की तो तालीम है ना यहाँ पर, ताकि उसे एहसास हो वो गलती कर रहा है। स्कूल में पनिशमेंट दी जाती है, कहीं पनिशमेंट, एहसास के लिए। ऐसी मार नहीं कि खून निकल जाए, उसे जिस्म लाल हो जाए या मार आ जाए, ऐसी मार नहीं, बल्कि उसे ऐसा मामला होना चाहिए एहसास दिलाने के लिए। तो आपको ताज्जुब होगा, 5 वक्त की नमाज तो नहीं पढ़ रहे हैं और ऐसे फतावे स्कॉलर्स के हैं कि बेनमाजी, चाहे लड़की हो या लड़का हो, ऐसी लड़की या ऐसे लड़के से निकाह करना भी मना है, निकाह ही नहीं कर सकते आप।
जी।
आप सोचिए, नमाज पढ़ रहा है एक शौहर, बीवी नमाज नहीं पढ़ रही है, कौन सा दीन है घर में? या बेनमाजी से आप निकाह करेंगे? जब बेनमाजी से मुराद बेतरावी से नहीं, फ़र्ज़ नमाज़ों से।
फ़र्ज़ नमाज जी।
वहाँ तो बजाते हुए बाजा खुशियों से अन्निकाह मिन सुन्नती कहकर खुतबा देकर कुरान की आयत पढ़कर बेनमाजी लड़के से निकाह हो रहा है, बेनमाजी लड़की से निकाह हो रही है, वहाँ कोई ताज्जुब की बात नहीं है। और 8 Rakaath पढ़ने वाले पे और एतराज़, और 8 Rakaath सलाह पढ़ने वाले जो भाई हैं हमारे, जो सुन्नत की उस बात से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, उनसे भी गुजारिश है 20 Rakaath पढ़ने वाले भाइयों से ऐसा सख्त रवैया ना करे जैसे आपको फ़र्द नमाज छूटने पर अपने घर वाले से करना चाहिए।
जी जी।
नफिल सलाह है ना, चलो पढ़ रहा है पढ़ने दो, लेकिन यकीनन आप बोल सकते हैं कि सुन्नत से साबित नहीं है ये बात, बस कह दो।
जी।
अगर वो नफिल सलाह पढ़ रहा है उसके इख्तियार की बात है। दूसरी बात ये, जब हम सलाह पढ़ते हैं ईशा की, उसके बाद जो भी नमाज होती है रात का क़याम है, कई सारी नमाजें हैं जो 8 Rakaath के अलावा 8 Rakaath पढ़ने वाले पढ़ते हैं, लेकिन उसका सबब, उसका नीयत अलग हो जाती है।
हम्म।
जैसे मैं 8 Rakaath taraweeh पढ़ चुका, वितर की नमाज 3 Rakaath 5 या 7 पढ़ चुका, फिर मैं रात को उठकर वुदू किया, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ये भी आप 2 Rakaath तहियतुल वुदू सलाह पढ़ते थे, तो 8 में 2 और ऐड हो गए ना, लेकिन वो नीयत अलग है, नीयत है, लेकिन रात के क़याम में तो 2 Rakaath मजीद हो गए ना।
जी जी। जी।
फिर कुछ एक घंटे के बाद मैं एक और एक वुदू किया और एक तहियतुल वुदू पढ़ा, नहीं पढ़ सकता क्या? मैं रात के वक्त में फजर की नमाज से पहले मस्जिद में दाखिला ले लिया, 2 Rakaath तहियतुल मस्जिद नहीं पढ़ सकते क्या? मुझे किसी मसले में इस्तिखारा करना था, मैं रात को में इस्तिखारा करना चाहता हूँ, इस्तिखारा नहीं कर सकते क्या?
ये नवाफिल सलात रात के हिस्से में ऐड होते जाते ना, लेकिन taraweeh की नीयत से 8 Rakaath ही साबित है जो सुन्नत में। 20 Rakaath पे अगर कोई अमल करना चाहते है किसी स्कॉलर्स की ओपिनियन, उसके अपने इख्तियार की बात है।
बिल्कुल जी।
लेकिन अगर कल के दिन कोई आकर ये कहेगा 5 वक्त की फ़र्ज़ सलाह नहीं 6 वक्त की है, तब उसको ऐसे डील नहीं किया जाएगा जैसे taraweeh के मसले में तुम्हारा अमल तुम्हारे साथ है कहा जा रहा, उससे तो सख्ती से कहा जाएगा कि हरगिज़ भी अमल नहीं हो सकता।
जी, क्योंकि वो कंपलसरी है, फ़र्ज़।
ऑब्लिगेटरी सलाह, नफिल सलाह, लेकिन सलाह चाहे ऑब्लिगेटरी हो या नफिल हो, दो चीज़ें उसकी कबूलियत के लिए, एक इखलास, खालिस अल्लाह के लिए अमल हो, शिर्क के बगैर हो, तौहीद के साथ हो। दूसरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। आप taraweeh पढ़ रहे हैं इखलास के साथ अल्लाह के लिए, सुन्नत उसमें 8 Rakaath हैं। सुन्नत में हाथ बांधने का तरीक़ा भी, सुन्नत में रुकू में जाने का तरीक़ा भी, सुन्नत में रफ़ल then का तरीक़ा भी, सुन्नत में सजदे में जाने का तरीक़ा, सुन्नत में सजदे से उठने का तरीक़ा, दो सजदों के दरमियान पीठ सीधी करके बैठने का तरीक़ा, उसके दरमियान रब्बि ग़फिरली पढ़ने का तरीक़ा, ये तमाम चीज़ें जो कौली चीज़ें हैं, सुन्नतें हैं, वो भी एक्शन की जो सुन्नतें हैं वो भी सब कुछ आना पड़ेगा। क्वांटिटी भी सुन्नत के मुताबिक, टाइमिंग्स भी सुन्नत के मुताबिक, रुकू भी सुन्नत के मुताबिक, सजदा भी सुन्नत के मुताबिक, कौली अज़कार भी नमाज में सुन्नत के मुताबिक, एक्शन वाली सुन्नतें भी सुन्नत के मुताबिक होनी चाहिए। तब जाके हमारी नमाज़ें, हम अल्लाह से उम्मीद रख सकते हैं अल्लाह हमारी नमाज़ों को कबूल कर ले और कुछ ने कमी पेशी है अल्लाह ज़रूर माफ़ करने वाले। लिहाजा इस झगड़े को दूर करने के लिए सुन्नत की मोहब्बत आना ज़रूरी है। ऑब्लिगेटरी सलाह और नफिल सलाह में फ़र्क जानना ज़रूरी है। और सुन्नत सलाह, नफिल सलाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितना पढ़े उतने से मोहब्बत करना ये भी ज़रूरी है और उतना ही हमारे लिए काफ़ी है। यही आसान दीन है, यही हमारे लिए समझना ज़रूरी है।